कि अधियर फ्रेंड हम सभी पढ़ रहा है कमपास सर्विंग का यह चैप्टर सर्विंग का इस चैप्टर है कमपास सर्विंग जिसके प्रिवियस मैंने 3-4 वीडियोज अप्लोड किये जिसमें इसके प्रिवियस वीडियो में अब वियुक्त करने वाला हूं कि अगर 4 वीरिंग दी हुई हो और इसके बैक वेरिंग करना हो तो कैसे करेंगे ठीक है और अगर बैक वेरिंग दी हुई हो और उसके प्रियूट करने हैं तो कैसे प्रियूट करेंगे वह उन्सा चीए को और हो इसए बहुत हील है बहुत असान है आप यह इसे को सबन सकते हैं सिंप्ल वे में आपको मैं सब्ञा दोता हूँ यहाँ पर क्या दिया हुआ है 4 Vering यह चार प्रोपर्म दिये जिसके 4 Vering दिया हुआ है LINE AB का 4 Vering यह है, LINE CD का 4 Vering दिया है LINE BC का 4 Vering and LINE DE का 4 Vering यहांकर दिया हुआ है और आपको find out करना है back bearing ठीक है, मैं condition और concept बता देता हूँ back bearing अगर find out करना है 4 Vering दिया हो, given हो, ठीक है given how back bearing आपको find out करना हो तो क्या करेंगे अगर 4 value की value if 4 bearing की value greater than 180 हो 4 bearing की value 180 से ज्यादा हो तो back bearing value find out करने के लिए 4 bearing minus 180 कर लोगे ठीक है यह बिल जाएगा यह पॉर्णा यूज कर लोगे वहीं if 4 bearing is less than 180 तो back bearing उस लाइन का लिएक लिएक कर दोगे बहुत easy है simple concept है आपको आसानी से समझ में आगया होगा कि कितना simple concept है अगर 4 bearing की value 180 से ज्यादा है 180 से कौन ज्यादा है यह कम है यह ज्यादा है यह ज्यादा है ठीक है दूसरा और चौथा 180 से ज्यादा है तो क्या करना है जो value है 4 bearing का उन्हें 180 minus कर दो आपको back bearing मिल जाएगा ठीक है ध्यान रहे हैं यह जो concept में बता रहा हूं यह सारे whole circle bearing में value दी हुई है reduce bearing में नहीं दिये का भी next video में concept सुल्जा दूना कि आपको आसानी से समझ में आता है ठीक है यहां पर मैं बात कर रहा हूं तो अगर 4 bearing due ही हो back bearing find out करनी है तो simple concept यह है concept कि अगर 4 bearing की value 180 से ज्यादा हो रही है सिंपल concept है ठीक है simple concept है आपको आसानी से समझ में आ जाएगा ठीक है Simple concept है आपको आसानी से समझ में आ जाएगा just one minute यहां पर यह value यहां पर थोड़ा सा mistake होगा अगर 180 से कम है यहां तो थोड़ा सा mistake हो रहा था अगर 180 से कम है तो जो 4 bearing की value होगी उसमें 180 add करेंगे ये point जान गरतना ठीक है अगर 180 से कम है तो 4 bearing में से 180 minus करेंगे अगर 4 bearing की value 180 से कम है ठीक है 180 से कम है तो उसमें 180 degree add कर देंगे 180 degree क्या करेंगे add कर देंगे आपको में जाएगा और यह जो value मिलेगे ना यह दोनों की value whole circle bearing में ही मिलेगी यह भी whole circle bearing में ही मिलेगी यह जब गया ठीक है तब यूशी भी whole circle bearing में ही value मिलेगी चल रहते हैं यह जो 4 question दिये हैं इसको solve करके मैं यहाँ पर बता देता हूं कि कैसे इसको फटा बढ़ कर लेते हैं यह formula आपको समझ में आ गया होगा इन्हीं formula का use करके आप आसानी से find out कर सकते हो तो क्या करेंगे पहरा दो question जो दिया है यहाँ भी AB या ऐसे रिख सकते हो 4 bearing of line AB equal to 12 degree 24 minute तो यह आपको concept वह रिख होगे ठीक है concept क्या होगा तो मैंने बताया था कि जो यह 4 bearing यह क्या है 180 से काम है तो इसका back bearing क्या होगा यहाँ because of 4 bearing is less than 180 then back bearing of line AB equal to क्या होगा back bearing of line AB कम है तो इसमें 180 degree क्या कर देंगे आड कर देंगे ठीक है समझ में आगया होगा तो 180 degree इसमें अगर आड करते हो तो 180 में 12 कर दो 192 degree और 24 minute हो जाएगा simple concept है दूसरा होगा इंपर देख लिए होगा है दूसरा क्या दिया होगा है 4 bearing of CD line कितना दिया है 4 bearing of line CD बो जो CD line बो कितना दिया है 266 degree 30 minute यह क्या है 180 से जादा है किसमें 180 minus कर देंगे यहाँ कुलिएग सकते हो because of poor bearing is greater than 180 degree so therefore back bearing of CD line equal to क्या हो जाएगा इसमें 263 degree 30 minute 180 degree 0 minute minus कर देंगे ठीक है इसको क्लिक करोगे तो degree पहले आएगा फिर 30 क्लिक करोगे और इसको दुबारा क्लिक करोगे तो minute आएगा ठीक है फिर minus करना है 180 degree 0 minute equal कर दीए 86 degree 30 minute आगे मेरा 86 degree 30 minute answer आगे है 86 degree 30 minute यह back bearing हो जाएगा तीसरा वही कर लेते हैं तीसरा क्या है 4 bearing of line BC दिया है कितना दिया है 119 degree 48 minute यहांको वही concept FB is less than 180 degree so therefore back bearing of line BC equal to क्या हो जाएगा इसमें 180 degree add कर दिया है 180 degree add कर दिया है कर दिया है कितना है यही concept यहांको पर दिख कर रहा हम ताकि आपको आसानी से दिख जाए क्या है 119 degree 48 minute प्लस करो 180 degree 0 minute equal कर दिया कितना 299 degree 48 minute 299 degree 48 minute आ गया है तो इस तरीके से फाइनट कर लिया है वही 4th चौता है नंबर चौता नंबर तो क्या है 4th bearing of line DE ठीके DE line का 4 bearing क्या है 3,5,4 degree 18 minute यहां पर प्लस क्या रिख कितना है प्लस क्या रिख कितना है 4 bearing is greater than 180 degree then greater हो minus क्या है थेरो सुथ गारन के इनबर माइनस कर दे रहे हैं कितना है 354 डिग्री 18 मिनट ठीक है उसमेंच क्या कर देना माइनस करना है 180 डिग्री इतना आ गया 174 डिग्री 18 मिनट इस तरीकी का कॉंसेट करके अब आप ऐसे फाइंट कर सकते हो बहुत की आसान तरीका है बहुत की इसी तरीका है आपको फाइंट करने का पर यह कॉंसेट करो घो आपको आजनी से फाइंट हो जाएगा देखे रहे हैं एसे वीडियो अभी न आपको समझा दूना ठीक है तो आपके देखते रहिए और अपने दोस्ट में तरको भी श्यार करें कि ताथ लोगी इससा बेने फिले सके हैं तो थैंक यूबर वाचिंग इस वीडियो